जैसे ही टनल मैंने इंटर किया है, मुझे वो बंदा थोड़ी देर बाद, टनल में थोड़ा अंधेरा था, थोड़ी देर बाद मुझे वो बंदा दिखा है, बिल्कुल रॉन्ग लेन पे आ रहा था। और जब तक कि हम ब्रेक मारते तब तक वो 2 सेकंड में सब कुछ हो चुका था। आज तक इतना बेवकूफ़ आदमी मैंने नहीं देखा। और ये जो पूरा इंसिडेंट है 2 सेकंड में हुआ है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये थी कि जिस 40 की स्पीड में मैं था, पीछे से बहुत गाड़ियाँ उसी स्पीड में आ रही थी, तो सडन ब्रेकिंग नहीं कर सकते। और मेरे लिए लेफ़्ट में जितनी जगह बची थी, मैंने हल्के से ब्रेक मारते हुए अपनी गाड़ी को पूरा लेफ़्ट में कर दिया। अगर आपको इस पिक्चर में दिख रहा है, ये देखिए जो ये सेंट्रो ड्राइव कर रहा है, ये खुद को तो डाल ही रहा है रिस्क में, जो राइट हैंड जो लेफ्ट हैंड साइड में इसके ऑल्टो वाला है उसको भी रिस्क में डाल रखा है और मुझे भी इसने रिस्क में डाल रखा है। अगर यहाँ पे गलती से लेफ्ट हैंड साइड में अगर कोई भी मार्जिन नहीं होता और उस बंदे ने लेफ्ट में नहीं की होती, अगर उस ऑल्टो ने जगह नहीं दी होती, तो ये फ्रंट कोलिजन कम से कम 30 से 40 की स्पीड पर होता और दोनों को नुकसान होता। हमेशा सतर्क रहिए और अपनी जो सेंसेस हैं उसको हमेशा एक्टिव रखिए। अगर कभी ऐसा स्पीड बढ़ जाती है, एड्रेनलिन आपका बढ़ जाता है, तो जिसको आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हो उसका चेहरा याद कीजिए, आपकी स्पीड कम हो जाएगी। तो ये था एक छोटा सा वीडियो दोस्तों, फिर दोबारा मिलते हैं आपसे किसी एक वीडियो में। Till then take care yourself, be humble, be polite and bye bye.